Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे हम लोग आज बात करने वाले हैं leetcode का आज का डेली प्रॉब्लम का Question, जो कि है kth largest element in array के बारे में। तो बेसिकली ये Question वैसे टफ नहीं है, बट ये Question मीडियम लेवल में है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। आप जब Question पढ़ोगे तो इसको मैं बेसिकली आपको थोड़ा समझ में आएगा कि Question क्यों आपको बोल रहा है। लाइक अगर आप Question का सिर्फ नेम से जाते हो कि लार्जेस्ट केथ Largest Element मुझे निकालना है, तो बेसिकली आप आराम से इसको सॉर्ट आउट करके, सॉर्ट करने के बाद केथ लार्जेस्ट आप निकाल सकते हो। बट Question के सबसे लास्ट स्टेटमेंट ये सिंपल बोलता है कि आपको सॉर्टिंग ही नहीं करनी है। तो जो सबसे आसान तरीका जो आपको दिख रहा था वो आपको यहाँ पे यूज नहीं करना है, और हम लोग इसी चीज़ को समझेंगे कि अगर हम उसको यूज नहीं करते हैं तो किस तरीके से इस Question को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे बेसिकली इस Question का देने का एकमात्र मुझे लगता है जो लाइक रीजन होगा कि आपको एक अलग टाइप ऑफ डेटा स्ट्रक्चर जो आपके पास है उसको आपको इंट्रोड्यूस करना है, आपको बताना है कि कैसे इसको यूज करना है, किस तरह के Question में इसका इस्तेमाल है, ठीक है। तो सिंपल पहले Question पढ़ लेते हैं कि नम्स नाम का एक एरे है जिसमें आपको इंटीजर एक के दिया हुआ है और उस नम नाम के एरे में से केथ Largest Element आपको सिलेक्ट करके प्रिंट करना, मतलब रिटर्न करना। केथ डिस्टिंक्ट एलिमेंट की बात नहीं हो रही है, सॉर्ट करने के बाद जो केथ लार्जेस्ट होगा, मतलब ऑर्डर बेसिकली यहाँ पे चल रहा है, ठीक है ना। तो Question आसान है, स्टेटमेंट आसान है, बट लास्ट ये बोलता है कि सॉर्टिंग आपको नहीं करनी है। एक बार हम टाइम कंस्टेंट पे भी देख लेते हैं। कंस्टेंट हमारा कर रहा है कि टेन पावर फाइव है, मतलब कि हम एन लॉग एन तक जा सकते हैं। और अगर आप बहुत सारे वीडियो मेरे देख रहे हो तो वहाँ पे मैं बोलता हूँ कि अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा, ब्लाइंड अप हो रखे हो, तो इन केस आप कंस्टेंट को देखो, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी गेस करो एंड उसके अराउंड आप अपना सॉल्यूशन को गेस करने की कोशिश करो। एन लॉग एन देखने के बाद आपको सिंपल एक तो Question पढ़ने के बाद ही आपको सिंपल एक ही बार में दिमाग में आ गया होगा कि इसको हम सॉर्ट करते हैं एंड उसके बाद वी ऑफ और नम्स ऑफ के माइनस वन और के आप प्रिंट करने वाले हो, ठीक है। बट एक यहाँ पे सॉर्टिंग नहीं करनी है, तो अब क्या हमारे पास कौन-कौन से रास्ते बच जाते हैं, सबसे पहले ये समझने की जरूरत है। देखो यहाँ पे ये Question जो बेसिकली दिया गया है वो एक अलग टाइप ऑफ डेटा स्ट्रक्चर जिसका नाम है हीप। हीप नाम का डेटा स्ट्रक्चर आपको इंट्रोड्यूस करना है, आपको समझाना है, आपको बताने की जरूरत है, और वही चीज इस ये Question कर रहा है। आप अगर उसके बारे में नहीं जानते हो तो पहले थोड़ा पढ़ लो, ठीक है, उसके इम्प्लीमेंटेशन देख लो, चीज़ों को देख लो, उसके बाद इस Question पे आओ और उसके बाद आप समझ पाओगे हाँ इस Question में ये लाइन जो है नहीं, अगर मतलब है तो हम और किस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं या हीप यहाँ पे कैसे इस्तेमाल हो रहा, ठीक है। तो Question को यहाँ पे आप तब समझ पाओगे। डायरेक्टली मैं चलता हूँ, आपको समझाता हूँ कि हीप बेसिकली क्या है छोटे वे में, एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हाँ ये क्या इस Question का जो रिक्वायरमेंट है वो फिल फिल कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, क्या क्या हम इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो हीप बेसिकली दो तरीके का होता है, ठीक है, एक मीन हीप होता है और एक मैक्स हीप होता है।
मैक्स हीप। हीप मान लो एक ऐसा कंटेनर है, ठीक है, ये एक ऐसा कंटेनर है जिसमें आपने बला बला बहुत सारी चीज़ें डाल दी, बहुत सारे इंटीजर मैंने डाल दिया, तो ये जो टॉप पे पॉइंट करेगा ना, ये तो टॉप पे इसका एक, एक ठीक है, आपने बहुत सारे नंबर को दे दिया, तो इसने क्या बोला कि हमेशा मैं क्या करूंगा ना, मेरे पास जब तक कोई ना कोई एक एलिमेंट होगा, मैं एक एलिमेंट को उठा के उसको ऐसे टॉप पे रखूंगा। तो ये टॉप पे जो पॉइंट कर रहा होगा, सबसे फर्स्ट एलिमेंट ये जो ऐसे पॉइंट कर रहा होगा, ये बेसिकली अगर मीन हीप है तो मिनिमम होगा, मैक्स हीप है तो मैक्सिमम एलिमेंट को पॉइंट कर रहा होगा। जो भी कलेक्शन आप इसको दिए दे रखे हो उसका मैक्स एलिमेंट या मीन एलिमेंट जो है बेसिकली वो ऐसे उठा कर रखता है, समझ लो इस तरीके से कंटेनर है। अब है कि ये क्वेश्चन में इसको कैसे इस्तेमाल कर रहा हूँ। हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि हमारे पास सेट ऑफ एलिमेंट है, कलेक्शन ऑफ एलिमेंट इस तरीके से है, और इसको मुझे एक तरीके से देखो तो सॉर्ट भी करनी है, उसके बाद कैथ एलिमेंट मुझे उठाना है, बट मुझे सॉर्टिंग डायरेक्टली नहीं करना। तो देखो सॉर्ट करते हैं तो हमारा क्या होता है, सॉर्ट करेंगे तो अगर हम इंक्रीजिंग वे में चलते हैं या डिक्रीजिंग वे में चलते हैं तो उसी हिसाब से हमारा चेंज होता है। यहाँ पे किथ लार्जेस्ट की बात हो रही है तो हम लोग इसको डिक्रीजिंग वे में सॉर्ट करेंगे, ठीक है, मतलब सबसे पहला जो सबसे बड़ा एलिमेंट होगा वो पहले पोजीशन पे होगा, उससे उससे जस्ट छोटा जो सेकंड लार्जेस्ट होगा वो यहाँ होगा, और इस तरीके से अरेंजमेंट चलेगा। अगर हम सॉर्ट करते तो इफ इफ भी सॉर्ट, ठीक, अगर हम सॉर्ट करते तो ऐसा कुछ होता, बट अगर हम सॉर्ट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ही हमें बंद कर रखा कि सॉर्टिंग नहीं करनी है, तो ठीक है भाई हम सॉर्टिंग नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर हम सॉर्टिंग नहीं करें और इस हीप को एक बार इस्तेमाल करें, इस हीप के टॉप एलिमेंट को एक बार ही हम चूज करें, बेसिकली हीप जो है बेसिकली अंदर से ये आपको ट्री बेस्ड इम्प्लीमेंटेशन है, और इसके बारे में और ज़्यादा मतलब किसी और वीडियो में बात करेंगे, बट फिलहाल आप ऐसे कुछ समझ लो, ठीक है। और इसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बेसिकली आपको एन लॉग एन ही है, अगर आप एन इटरेशन कर रहे हो तो लॉग एन टाइम पे आप बेसिकली उसका मीन या मैक्स एलिमेंट का ऐसे पिक कर रहे हो, और जब भी आप एक एलिमेंट उसमें ऐड करोगे तो वो अंदर में मतलब बैलेंस करके फिर चीज़ों को आपको टॉप पे पॉइंट आउट करके रखेगा। वो इंटरनल इम्प्लीमेंटेशन, उसके बारे में आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ इसके बारे में जानकारी आप किसी ब्लॉग से या दूसरी वीडियोज़ में या हम लेट सपोज इसी चैनल पे आपको बाद में मिल सकते हैं, तो वहाँ पे आप देख लेना। तो अगर हम इस मैक्स हीप का मैक्स हीप का यूज कर रहे हैं, बाय डिफॉल्ट अगर आप हीप का, जैसे कि हम सी प्लस प्लस में प्रायोरिटी क्यू के थ्रू तरफ से करते हैं, तो अगर बाय डिफॉल्ट आप कर रहे हो तो वो मैक्स हीप ही क्रिएट होता है, बट मिन हीप के लिए थोड़ा सा सिंटैक्स में अंतर है। अगर इसके बारे में डिटेल में आपको समझना है तो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे हम लोगों ने इसके हीप के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, मुझे जस्ट अभी याद आ रहा है, ठीक है। एक एक मेरा ब्लॉग का पेज भी है BinaryMagic डॉट इन, यहाँ पे आप देखोगे एक एस टी एल सीट करके आपको मिल जाएगा, ठीक है।
तो ऑलरेडी इस पे तो ऐसे बहुत सारे ब्लॉग हैं, बट एस टी एल सीट के अंदर पूरा सी प्लस प्लस के एस टी एल कंटेनर के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है। और आप यहाँ पे देखोगे हीप का यप Priority Queue, तो इसमें बेसिकली आप जाओगे तो आपका बेसिकली पूरा का पूरा जो है वो आपको सब कुछ मिल जाएगा। साथ ही क्वेश्चन भी मैंने कुछ दे रखे हैं आपको, जो कि समझने में आसानी होगी, उसको लाइक आप प्रैक्टिस कर सकते हो बेसिकली वहां से, ठीक है। तो पॉइंट क्या है यहाँ पे? पॉइंट ये है कि अगर हम मैक्स हीप का एक बार यूज कर रहे हैं, उसके मैक्स एलिमेंट को एक बार पिक करेंगे तो हमारा ये आएगा, ठीक है। अब हम चाह रहे हैं कि इसी हीप का इस्तेमाल करें, बट अगली बार ये इस एलिमेंट को पॉइंट ही नहीं करेगा। मैक्स हीप क्या करेगा, उस कलेक्शन में से सबसे बड़ा एलिमेंट को पॉइंट करेगा, और ये एलिमेंट जब तक है मैक्स हीप इसके अलावा किसी और को पॉइंट कर ही नहीं रहा होगा। बाकी नीचे के एलिमेंट पता नहीं किस ऑर्डर में, मुझे नहीं मालूम, बट ये एलिमेंट मुझे पता है कि सबसे फर्स्ट एलिमेंट जो होगा सबसे मैक्स एलिमेंट ही होगा। तो अगर मुझे इस एलिमेंट को पॉइंट करना है, ये तब तक पॉइंट नहीं होगा जब तक ये है। इसको मैं अगर रिमूव कर दूं तब कलेक्शन में सिर्फ ये जो है सबसे बड़ा बचेगा। मतलब कि मुझे के माइनस वन टाइम, ठीक है, अगर मुझे सेकंड एलिमेंट चाहिए तो एक एक को रिमूव करूंगा तो तब भी तो दूसरा एलिमेंट जो है वो वही सबसे मैक्स बचेगा, और वो बेसिकली मैक्स ही उसको पॉइंट करके देगा कि चलो ठीक है लो भाई यही आप अभी मेरे पास तो सबसे बड़ा एलिमेंट में यही बचा हुआ है। इसका मतलब कि अगर केथ लार्जेस्ट एलिमेंट मुझे लगाना निकालना है तो के माइनस वन टाइम मुझे पॉप करने की जरूरत है। ये जो पुश पॉप जो भी जितने ऑपरेशन इस पे होते हैं, पुश नहीं होता इसमें, पॉप होता है, आप इंसर्ट इस वगैरह जो है वो आप उस ब्लॉग में देख लेना, डिटेल में दिया हुआ है सब कुछ, ठीक है, आप वहां पे समझना, और वीडियो भी बेसिकली आपको मिल जाएगा। ओके, तो बेसिकली मैं पॉइंट क्या बताना चाह रहा हूँ कि केथ लार्जेस्ट एलिमेंट के लिए के माइनस वन टाइम मुझे पॉप करने की जरूरत है, उसके बाद जो बचेगा एलिमेंट, जो टॉप पे है एलिमेंट, वही आपका केथ लार्जेस्ट एलिमेंट है। और यही चीज आपको बेसिकली करना था, ये चीज समझना। बेसिकली इस क्वेश्चन का पूरा का पूरा डिमांड ही ये कहता है कि आपको हीप के बारे में इंट्रोड्यूस करा दें आपसे, आपको समझने की ये सबसे बेसिक सा क्वेश्चन है जिसको आपको हीप से समझने की जरूरत है, ठीक है। ओके, तो मैं आपको कोड दिखाता हूँ। कोड वैसे भयंकर नहीं है, बहुत ही छोटा है। तो इस फंक्शन के अंदर सिंपली मैंने Priority Queue के थ्रू एक हीप को इनिशियलाइज किया और सारे एलिमेंट को, नम्स के सारे एलिमेंट को मैंने डाल दिया इसके अंदर। ये काम एक फॉर लूप के थ्रू आप वो कर सकते हो, आप डायरेक्टली इंसर्ट कर सकते हो। सारे एलिमेंट Priority Queue मतलब हीप के अंदर आ गए। अब मैंने क्या किया, के माइनस वन टाइम तक पिक्यू डॉट पॉप करा। पिक्यू डॉट पॉप जैसे किया, के माइनस वन सारे जो के लार्जेस्ट एलिमेंट के बाद वाले थे वो सारे के माइनस वन एलिमेंट निकल गए। अब मुझे पास जो बचा टॉप पे जो मैक्सिमम एलिमेंट है वो केथ लार्जेस्ट एलिमेंट ही है, तो मुझे बस पिक्यू डॉट टॉप करना और उस एलिमेंट को एक्सेस करके रिटर्न कर देना, सिंपल।
तो ये सिंपल दो तीन लाइन या आप इसको फॉर लूप के थ्रू करो, चार पांच लाइन का सिंपल सा कोड था, लॉजिक में कोई बहुत ज़्यादा भयंकर वाला चीज़ नहीं था। आई होप कि आपको ये सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन सब समझ में आया होगा एंड आप ब्लॉग को देखना ज़रूर से, ठीक है, आपके काम की काफ़ी चीज़ें उसमें है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल नाउ बाय बाय।